अगर आप सिलाई करते हैं तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। हम सबको इन सब बातों का ध्यान रखना चाहिए जिससे कि हम जब सिलाई करने बैठें कुछ भी तो हमें कोई भी दिक्कत का सामना ना पड़ना पड़े, ना ही हमें कोई परेशानी हो। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो को शुरू करते हैं जो कि सिलाई मशीन और सिलाई से जुड़ी हुई हैं। पहला यहाँ पे टिप मेरा इंची टेप को लेकर है। हमारा जो इंची टेप होता है उसे हम कितनी बार भी अच्छे से फोल्ड करके रखते हैं तो फिर देखते हैं कि फिर से वो वैसे ही खुल जाता है और हमारा एक काम बढ़ जाता है। लेकिन आज के बाद ऐसा नहीं होगा। आप अपने इंची टेप को ले लीजिए और उसे अच्छे से फोल्ड कर दीजिए और फोल्ड करने के बाद आपको ले लेना है एक छोटा सा रबड़ बैंड। आप रबड़ बैंड ले लीजिए और इंची टेप का जो सिरा होता है, जो छोर होता है, एक छोर पे आपको इस तरीके से डबल फोल्ड करके लगा देना है। अब आप क्या करेंगे, एक सिरे को रबड़ बैंड का उठा के आप इंची टेप पे इस तरीके से फंसा देंगे तो आपका इंची टेप हमेशा ऑर्गेनाइज रहेगा। जब भी आपको कुछ मेजरमेंट करना हो रबड़ को निकालिए और आराम से आप मेजरमेंट कर दीजिए, लेकिन इंची टेप से आपको रबड़ को नहीं हटाना है। फिर से आप रबड़ का एक छोर लेकर यानी एक सिरा लेकर इस तरीके से इंची टेप पर लगा दीजिए। अक्सर हम देखते हैं जिस भी डब्बे में हम अपना सुई धागा रखते हैं तो हम देखते हैं कि आपस में सारी रीलें उलझी हुई हैं और जब हमें ज़रूरत पड़ती है कि हम इसका यूज़ करें तो हमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है धागों को सुलझाने में। तो इससे बचने के लिए हम ले लेंगे रील और इसके टॉप पर इसके छोटा सा कट लगाएंगे और उसी में धागे के कॉर्नर को हम फंसा देंगे। इससे फंसाने से ये होगा कि जब भी हमें कॉर्नर की ज़रूरत होगी वो तो हमें मिल जाएगा, साथ ही साथ धागा आपस में उलझेगा भी नहीं हम जहाँ भी इसे रखते हैं। तो इससे ये सारे रीलों को मैं इसी तरीके से काट कर लगा देती हूँ, अच्छे से ये व्यवस्थित हो जाएगा। अगले टिप में हम देखते हैं कि हमारा जो सिडल है वो भी इसी तरीके से या तो धागे आपस में उलझे हुए रहते हैं जहाँ भी हम जिस भी डब्बे में रखते हैं, या फिर जब भी हम एक कॉर्नर ढूंढने लगते हैं, हमें सिडल में धागे का कॉर्नर चाहिए होता है तो उसे ढूंढने में ही हमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है क्योंकि वो उसी में छुप जाता है, चिपक जाता है, हमें नहीं मिलता है। तो इससे बचने के लिए हम ले लेते हैं यहाँ पे ट्रांसपेरेंट वाला टेप और इसी टेप में धागे के कॉर्नर को हम यहाँ पर चिपका देंगे और जो बचा हुआ टेप है उसे भी घुमाकर हम इसी सिडल पर लगा देंगे। इससे होगा ये कि जब भी हम ये कॉर्नर की ज़रूरत होगी, हम कुछ सिलने के लिए सिडल का इस्तेमाल करेंगे तो धागा तो हमें आसानी से मिल जाएगा, साथ ही साथ हमारा जितना भी धागा हमने भरकर छोड़ा हुआ है वो भी गंदा नहीं होगा। तो है ना कमाल की टिप, आपको पसंद आएगा तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा अपने घरों में और धागे का सिरा आराम से हमें मिल जाया करेगा। अगर वीडियो थोड़ी भी पसंद आ रही होगी तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा।
हम देखते हैं कि हमारा जो सुई धागे वाला डब्बा है वो अक्सर इस तरीके से बिखरा हुआ रहता है, मतलब हमने अच्छे से ऑर्गेनाइज तो सब कुछ कर लिया है, फिर भी देखने में ये अच्छा नहीं लग रहा है। तो इसे थोड़ा और ऑर्गेनाइज करते हैं। तो इसके लिए हम ले लेते हैं यहाँ पर डबल साइडेड टेप। तो इसको लेके हम उस डब्बे में चिपका देंगे इस तरीके से और फिर इसका ऊपर का जो पेपर होता है उसे निकाल कर सारी रील को हम इसे खड़ा कर कर इस तरीके से चिपकाएंगे। चिपका देंगे तो ये अच्छे से व्यवस्थित हो जाएगा। साथ ही साथ हमें पता है कि कौन सा कलर हमें इस्तेमाल करना है, फटाक से हम निकाल कर उसे इस्तेमाल कर लेंगे। फिर से इसी तरीके से इसको चिपका देंगे। पूरा सुई धागे का जो डब्बा होता है हमारा ऑर्गेनाइज हो जाएगा, आपस में लपेटा या बिखरा नहीं रहेगा, देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। अगर हम बटन्स रखते हैं तो एक सेफ्टी पिन में उसे रख सकते हैं और सुई रखने के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं किसी भी पुराने पेन को जिसमें आप अपनी सारी सुइयां रख सकते हैं। लेकिन मैं इसी को इस्तेमाल करती हूँ तो मैं इसे बिल्कुल भी छेड़खानी नहीं करती। मैंने एक स्पॉन्ज लिया है पुराने घड़ी का, उसी में डाल के रखती हूँ, तो फिर मैं इसी में रख के और डब्बे में डाल के रख दूँगी। तो पूरा जो हमारा सुई धागे का डब्बा है वो बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज हो जाएगा। देखने में बहुत ही प्यारा, बहुत ही सुंदर लगता है और काम करने का मोटिवेशन भी हमें जब हमारी चीज़ें अरेंज रहती हैं तो मिलता है। हमारी जो कैंची होती है बहुत सारी चीज़ें काटने के काम आती हैं। हम कुछ सिलते हैं, करते हैं तो हम उसे काटते हैं, लेकिन हमारी परेशानी तब बढ़ जाती है जब हमारे कैंची की धार चली जाती है। तो इसका धार घर पर ही हम तेज़ कर सकते हैं। अगर हमारे पास कांच की कोई बोतल हो तो उसको लेकर हम उसका कैंची का धार तेज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास कांच की बोतल ना हो तो आप चूड़ियाँ तो ज़रूर पहनते होंगे कांच की, तो आप इस तरीके से कैंची को इस कांच की चूड़ी से भी तेज़ कर सकते हैं। बस आपको इस तरीके से चलाना है जैसे कि हम चूड़ी को काट रहे हों, कुछ इस तरीके से आपको अप डाउन अप डाउन करते हुए काटना है, जिससे कि हमारे जो कैंची का धार है तेज़ हो जाए। आप इसे एक बार करके देखिए, आपको रिज़ल्ट अच्छा ही मिलने वाला है। तो बहुत अच्छे से धार तेज़ हो जाती है। अगला टिप भी हमारा कैंची से ही रिलेटेड है। यहाँ पर हमने ले लिया है एक पेपर। बहुत बार ऐसा होता है कि हमारे घर में छोटे बच्चे होते हैं, उनके हाथ में कैंची लग जाती है या फिर हम ही ऐसे ही खुला ही छोड़ देते हैं तो भी अच्छा नहीं लगता है देखने में। इसे भी अच्छे से हम इस पेपर रैप से ऑर्गेनाइज़ करने वाले हैं। तो पेपर का मैंने यहाँ पर कोन बनाया है और कोन बनाकर मैंने यहाँ टेप लगा दिया है। कैंची के साइज़ का थोड़ा सा ये बड़ा है तो मैं इसे कट कर ले रही हूँ, साइज़ का हो जाएगा। बहुत सारी कैंचियों में कवर तो आता है, किसी किसी कैंची में कवर नहीं रहता है, तो आप इस तरीके से पेपर कोन बनाकर इसका कवर तैयार कर सकते हो। आप चाहो तो कपड़े से सिलकर भी कैंची का कवर बना सकते हो, लेकिन पेपर का भी आप झटपट में तैयार कर सकते हो। अब आती है बारी हमारी मशीन की। हमारा मशीन जो होता है ना, इसकी सुई जो होती है कई कई नंबरों की आती है, लेकिन कुछ सुई ऐसी होती है जो हम मोटे कपड़ों पे चलाना चाहते हैं ना तो फिर वो नहीं चलती है और हमें बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ता है। तो इसके लिए हम ले लेंगे यहाँ पे साबुन, जिससे कि हम अपनी जो सुई है मशीन की उस पर इसे थोड़ा सा रगड़ देंगे, थोड़ा सा चला देंगे। तो फिर क्या होगा कि जो सुई होगी थोड़ी सी चिकनी हो जाएगी और वो थोड़ी फिसलने लगेगी। जब वो फिसलने लगेगी तो हम अगर उसे किसी मोटे कपड़े पर चलाएंगे ना तो वो आराम से चलेगी। अगर साबुन आप नहीं यूज़ करना चाहते हो तो आपके पास अगर मोमबत्ती होगी तो आप उसका मोम भी सुई पर लगा सकते हो। इससे भी सुई थोड़ी सी फिसलने वाली हो जाएगी, चिकनी हो जाएगी, तो उससे भी ये आराम से मोटे कपड़े पर चल सकती है। यहाँ पे मैंने साबुन लिया है और आपको दिखाती हूँ कि अब इस जीन्स पैंट में सुई आराम से अंदर जाने लगी है। अगला टिप है भी हमारा मशीन से ही रिलेटेड है। क्या होता है कि मशीन का अगर हमारे पास कवर ना हो तो मशीन बहुत जल्दी गंदी होती है और गंदी होती है यानी डस्ट वगैरह फंसता है तो मशीन बहुत जल्दी ख़राब भी होती है। इसी का कवर हम अपने घर में बना के तैयार कर सकते हैं, जिसके लिए हमने यहाँ पे एक पुराना पैंट लिया है और इस पैंट का एक पैर का मैंने यूज़ कर लिया था। और ये मेरे पास एक पैंट है जो कि काफ़ी पुरानी है, मतलब पुरानी नहीं है लेकिन किसी रीज़न की वजह से ये कट गई है एक सिरे से, एक तरफ से। उसको आप लोग इग्नोर कर दीजिएगा। आपके पास अगर अच्छा पैंट होगा तो आप उससे भी ले सकते हो। मेरे पास यही था तो मैंने इसे ही लिया है और इसे हम काट लेंगे कुछ इस तरीके से। और इसका जो ऊपर का पार्ट होता है वही हमें चाहिए। ऊपर से बटन वगैरह चेन लगी होती है वो चाहिए। नीचे से हमने काट लिया है, उल्टा कर लिया है। अब हमें यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है। खड़ी सिलाई बस ऐसे ही हमें रनिंग स्टिच करनी है, बाकी कुछ भी नहीं करना है। मैं आपको सिल के दिखा देती हूँ। यहाँ पे मैंने सिल लिया है और फिर इसके बाद मैं इसे सीधा कर देती हूँ। अब ये हमारा इंस्टेंट सा बिना किसी झंझट के एक मशीन का कवर जैसा तैयार हो गया है, जिससे हम जुगाड़ू अपनी मशीन को ढक सकते हैं, जिससे धूल डस्ट हमारे मशीन में नहीं पड़ेगी और हमारा मशीन जल्दी ख़राब भी नहीं होगा। तो एक जुगाड़ू वाला कवर यहाँ पे हमारा तैयार हो चुका है। बिना किसी झंझट के हमने आराम से इसे तैयार कर लिया है। तो देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है, मशीन ढक भी गया है और काफ़ी व्यवस्थित हो गया है। ये आज की कुछ वीडियो और ये टिप थी। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी फ्रेंड्स तो लाइक शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। वीडियो कैसी लगी ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा चैनल को। बाय।